रोशनपुर नाम के गाउं में चन्दा और शान्ती नाम की जिठानी और देवरानी रहती थी। के लिए कुछ भी नहीं है, अगर आप थोड़ा खाना दे पाए तो बहुत महरबानी होगी, मुझे जो भी पैसे मिलते हैं वो तो आपके देवर नशे में उड़ा देते हैं। अरे अपना ये रोना अगाना बाद में कर लेना, पहले काम निप्टा ले घर का। मेरा ओर टाइम खराब ना कर जा। गेहूं पीस ले, फिर तुझे कपड़े भी दो नहीं। शांती रसोई घर में जाकर गेहूं पीस्दे लेगती है। पीस्दे पीस्दे कुछ गेहूं वहाँ कपड़ों में गिर जाते हैं, जिसे देख कर उसके दिमाग में काईडिया आता है। क्यों ना ऐसी थोड़े गेहूं में अपने पल्लों में बानकर घर ले जाओं, फिर एक बरतन में जमा कर लूँगी और उसे पीसकर रोटी बना लूँगी। कुछ दिन तो ऐसे ही चलता रहा, मगर फिर एक दिन चंदा ने शांती को ऐसा करते हुए देख लिया। अरे, पहले तो मुझे लगा तुम लोग बस गरीब हो, पर तुम लोग तो चोर भी हो, चोर नी कहीं की, मुझे तो लगता था तुग गेहूं पिस्ती है, पर तू तो अपने पल्लों में गेहूं छुपाकर ले जाती है, निकल मेरे घर से। मुझे माफ करतो भाबी, हमारे पास खाने के लिए एक दाना तक नहीं था, इसलिए मुझे ये सब करना पड़ा। आरा तुम लोग मेरे रिष्टेदार हो, इसलिए दया करकर तुझे मैंने अपने घर पे काम पर रख लिया। पर तू और तेरा पती, हमारे खानदान का नाम मिट्टी में मिलाने पर उतारू हो चुके हैं। आपको मुझे जितनी गालिया देनिये दीजी, मानना है तो मार भिलीजी भावी पर मुझे काम से बैत निकालिये। परिवार की बात है, बना कोई और ऐसा काम करता न, तो धक्के मार कर कबसे घर का बाहर निकाल दिया होता। रोती रोती शांती अपने घर चली जाती है, जहां उसका नशेडी पती कहता है। रामलाल शांती को बहुत मारता है, शांती का मन दुखी हो जाता है और वो गाउं के तालाब के पास के एक पेड़ के नीचे बैट कर फूट फूट कर रोने लगती है। मैंने कभी किसी का पुरा नहीं किया, फिर पिर भगवान मेरे साथ ऐसा क्यों कर रहा है। तो रामलाल शी की फिकर करती हो, फिर पिर पिर उन्होंने मुझे इतना बारा। तबी उसे एक आवाज सुनाई देती है, रोने की कोई सरुवत नहीं है बेटी, चिंता क्यों करती हो। ये आवाज कहां से आ रही है। शांती अपने आसपास देखती है, उसे कोई नहीं देखता, वो उपर देखती है, जहां उसे एक छोटी सी परी देखती है। आप कौन है, आप तो कोई परी लगती है। हाँ बेटी, मैं इसी पेड़ पर रहती हूँ, मैंने तुम्हारी सारी बात सुनी, अब तुम्हें फिक्र करने की कोई सरुवत नहीं। अपनी आखे बंद करो, शांती आखे बंद करती है और जादूई परी अपनी छड़ी गुमाती है। उसके छड़ी गुमाती ही पेड़ के सारे पत्ते सुनेहरे रंके हो जाते हैं। परी उन में से एक पत्ता तोड़ लेती है, और फिर से अपनी छड़ी गुमाती है, जिसके कारण सारे पत्ते पहले की तरज साधारन से दिखने लगते हैं। आखे खोलो बीटा, लो इस पत्ते को ले जाकर अपने तक्ये के नीचे रख देना। अगली सुबर शांती नीचे जाकती है, अपने आसपास का नजारा देखकर चौक जाती है, उसके बिस्तर पर चारों तरफ सोनी चांदी रखे हुए थे। शांती जैसे ही कमरे के बहार जाती है, वो देखती है के रामलाल सूट बूट पहने काम के लिए बहार जा रहा होता है। मुझे शहर में एक नौकरे मिल गई है शांती, मुझे आने में देर हो जाएगी घर का ध्यान रखना। और इस तरह शांती बहुत अच्छा जीवन बिताने लगती है। उसके पास अब किसी भी चीज़ की कमी नहीं रह जाती। रातो रात शांती के पास आए इतने पैसो को देखकर उसके जिठानी उससे पूछती है। जादुई परी कहती है। क्या हुआ बेटा? क्यूं रो रही हो? मैं बहुत गरीब हूँ, मेरे पती मुझे बहुत मारते हैं, अब मैं जीना नहीं चाहती। चिंता मत करो बेटा, अपनी आखे बंद करो। जादुई परी चंदा को भी उसी पेड़ का एक पत्ता देती है और तक्ये के नीचे रखने को कहती है। चंदा उस पत्ते को लाकर अपने तक्ये के नीचे रख लेती है, और अगली सुबह जब उठती है, तो उसके कमरे में चारो तरफ साब बिच्चु रहते हैं। पिच्चु को बस जादुई परी ही हटा सकती है। दोनों मिलकर जादुई परी के पास जाते हैं। ये सब तुम्हारे बुरे इरादों का नतीजा है चंदा। तुम जूठ मूठ बस पैसी के लालच के कारण यहां आकर रो रही थी। इसलिए तुम्हें जादुई पत्त के लिए आई। चंदा को अपनी गलती का एहसास हो जाता है। इसलिए जादुई परी उसके घर से सारे सांफ बिच्चों को गायब कर देती है। चंदा और शांती आपस में मिलचल कर रहने लगती है। झाल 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 झाल